Bismillahirrahmanirrahim. Today we are going to discuss about desalination and the processes used for desalination. तो पहले हम बात करते हैं कि desalination होती क्या है। तो इसके लिए आप लोग को समझना पड़ेगा थोड़ा सा कॉन्सेप्ट पहले कि वाटर जो है वो थ्री टाइप्स का होता है। एक होता है फ्रेश वाटर, एक होता है ब्रैकिश वाटर और एक होता है सी वाटर। ठीक है, तो इन तीनों में किसी ना किसी अमाउंट में सॉल्ट प्रेजेंट होता है, जिसको हम कहते हैं कि टोटल डिजॉल्व सॉल्ट। ठीक है, यानी कि T D S. T D S का कोई ना कोई कंटेंट, यानी कुछ ना कुछ अमाउंट जो है वो टी डी एस की प्रेजेंट होती है, डिजॉल्व सॉल्ट की अमाउंट प्रेजेंट होती है वाटर की डिफरेंट टाइप्स में। अगर हम बात करें फ्रेश वाटर की, तो फ्रेश वाटर में ये ये जो है अमाउंट वो होती है वन से लेकर टेन तक रेंज कर रही होती है। अगर हम बात करें ब्रैकिश वाटर की, तो ब्रैकिश वाटर जो है वो फ्रेश वाटर और सी वाटर के दरमियान में आता है, यानी कि ना तो हम इसको फ्रेश वाटर कह सकते हैं ना इसको सी वाटर कह सकते हैं, इसका कोई दरमियानी जो है मामला होता है यहाँ पे। इसमें फ्रेश वाटर में वैल्यू क्या होती है वन टू टेन, जबकि अगर हम बात करें ब्रैकिश वाटर की, इसमें वैल्यू होती है टेन से लेकर थर्टी फाइव तक, और सी वाटर में वैल्यू होती है टी डी एस की मोर देन थर्टी फाइव, और ये जो है वो बिल्कुल भी हम ड्रिंक नहीं कर सकते सी वाटर को, ठीक है, क्योंकि इसमें सैलिनिटी लेवल जो होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। तो इस सैलिनिटी को या इस सॉल्ट को रिमूव करने के मेथड को हम कहते हैं Desalination. ठीक है, a water sample is said to be saline if it has much of dissolved salt content, यानी कि अगर इसकी टी डी एस वैल्यू बहुत ज़्यादा होगी या टी डी एस वैल्यू कोई ना कोई होगी, तो हम कहेंगे कि इसमें डिजॉल्व सॉल्ट प्रेजेंट है और हम इसको कहेंगे कि ये सेलाइन वाटर है। तो सेलाइन वाटर में से सैलिनिटी रिमूव करने के प्रोसेस को हम कहते हैं Desalination. ठीक है, तो Desalination के प्रोसेस में क्या होता है कि जो डिजॉल्व कंटेंट होता है सॉल्ट का, हम वो रिमूव कराते हैं। इसके डिफरेंट प्रोसेसेस हैं जिनमें हम लोग चार प्रोसेसेस के बारे में बात करेंगे। जो पहला है distillation, and the further next is freezing, third is reverse osmosis and the fourth is electrolysis elecrodialysis. तो ये हम लोग पढ़ते हैं कि ये क्या होता है। So coming towards our first uh, process of desalination, that is distillation. Distillation और बाकी कुछ प्रोसेस के बारे में हम थोड़ा सा पढ़ेंगे, लेकिन हम लोग यहाँ पर जो डिस्कस करेंगे वो Reverse osmosis होगा। तो पहला जो प्रोसेस है हमारे पास वो है distillation का process. As we all know that distillation is a process of separating components on the basis of their boiling point. यानी कि हम लोग क्या करते हैं कि जो सोल्यूशन मिक्सचर हमारे पास प्रेजेंट होता है हम उसको बॉयल करना शुरू करते हैं, और बॉयल करने से क्या होता है कि ज़ाहिर है क्योंकि जो उसके अंदर मिक्सचर प्रेजेंट है, जो उसके अंदर कंपाउंड्स प्रेजेंट है, उनका बॉइलिंग पॉइंट डिफरेंट होता है। तो हमें बॉइलिंग पॉइंट्स तो पता होता है कि इस मिक्सचर में ये दो कंपोनेंट्स हैं, इनके बॉइलिंग पॉइंट्स ये हैं, अब हमें इन्हें सेपरेट करना है। तो हम क्या करते हैं कि पहले एक का बॉइलिंग पॉइंट जैसे ही अचीव होता है वो गैस फॉर्म में कन्वर्ट होता है, और वो गैस फॉर्म में हम लोग उसको कलेक्ट कर लेते हैं किसी और बीकर में या किसी और अपरेटस के अंदर, ठीक है। तो ये क्या होता है, इससे हम लोग सेपरेट कर लेते हैं दो मिक्सचर्स को। नेक्स्ट अगर हम बात करें freezing की, तो अच्छा हाँ, distillation में हम लोग किस तरह से करते हैं कि distillation में हम लोग बॉयल करते हैं वाटर को। वाटर बॉयल होके क्या होता है, वेपर्स की फॉर्म में आता है। वेपर्स जो है वो इवेपोरेट कर जाते हैं साइड पे। हमने वहाँ पर एक ट्यूब लगाई हुई होती है जिससे हम लोग किसी और अपरेटस में या किसी और बीकर या फ्लास्क में हम लोग वाटर को कलेक्ट कर रहे होते हैं, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, वाटर को इवेपोरेट कर देते हैं और पीछे सॉल्ट बच जाता है। तो इस तरह से ये distillation के थ्रू सॉल्ट जो है वो अलहदा हो जाता है और प्योर वाटर हमें ऑब्टेन हो जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें freezing की, तो freezing जो होता है ये प्रोसेस freezing Desalination हम इसको कहते हैं। freezing Desalination जो है वो तीन स्टेप्स में होता है। पहला होता है कि आइस फॉर्मेशन, यानी कि बर्फ़ जम रही होती है। सेकंड आइस वॉशिंग, यानी हम बर्फ़ को जो है वो धो रहे होते हैं। और थर्ड है आइस मेल्टिंग, यानी कि हम आइस को मेल्ट करते हैं और हम वाटर ऑब्टेन करते हैं। इस प्रोसेस में क्या होता है, आप लोग कहेंगे कि फ्रीज होने से किस तरह से सॉल्ट अलहदा हो गया। तो ये होता क्या है कि जब सॉल्ट, जब वाटर जो है वो आहिस्ता आहिस्ता से freezing पॉइंट अब अटेन करने लगता है, अचीव करने लगता है, तो वो आइस क्रिस्टल्स जब बनने लगते हैं छोटे छोटे वाटर के अंदर, तो वो क्रिस्टल स्ट्रक्चर जो है वो एक्सक्लूड कर देते हैं एन ए सी एल को, यानी कि कोई सॉल्ट जो प्रेजेंट होते हैं उसको एक्सक्लूड कर देता है वो आइस क्रिस्टल स्ट्रक्चर, क्योंकि वो स्ट्रक्चर बना रहा होता है एक कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर, उसको प्रॉपर चाहिए होता है। और एन ए सी एल जो है ये अगर ऐड हो वाटर में तो ये बॉइलिंग पॉइंट कम कर देता है, तो वो क्योंकि क्रिस्टल स्ट्रक्चर बन रहा होता है तो ये क्या होता है, वो एन ए सी एल को एक्सक्लूड कर देते हैं। ये प्रोसेस तो कोई इतना कोई वो नहीं है, लेकिन फिर भी हम ये प्रोसेस यूज़ करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है Reverse osmosis, जिसकी बात हम सबसे एंड में करेंगे। और फोर्थ हमारे पास है elecrodialysis। Elecrodialysis is also called as E D R. E D R हम कहते हैं elecrodialysis को। इसमें as the name suggest electro, it means electricity is used. तो इसमें हम क्या करते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी हम अप्लाई करते हैं इलेक्ट्रॉड्स पे, और इलेक्ट्रॉड्स क्या करते हैं, वो नेचुरली अकरिंग जो सॉल्ट्स होते हैं उनको अपनी तरफ खींचते हैं। जब वो नेचुरली अकरिंग सॉल्ट्स को अपनी तरफ खींचेंगे तो सॉल्ट के जो आइंस प्रेजेंट होंगे वाटर में वो सारे जाके इलेक्ट्रॉड्स के साथ चिपक जाएंगे और वाटर जो है वो क्लियर हो जाएगा, यानी वाटर जो है वो सॉफ्ट वाटर में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये हम तीन प्रोसेस डिस्कस कर लिए। नेक्स्ट हमारे पास है Reverse osmosis, जो कि हमारा मेन टॉपिक है। Reverse osmosis की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम जानेंगे कि ऑस्मोसिस होती क्या है। तो ऑस्मोसिस एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें क्या होता है, सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो उस तरफ मूव करते हैं जहाँ पर हायर कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट होती है, यानी कि जो सोल्यूशन जो है वो कंसनट्रेटेड होता है। तो अब इसमें होता क्या है, आपके पास ये एक बीकर आपको नज़र आ रहा होगा। बीकर में हमारे पास एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होती है। सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन एक ऐसी मेम्ब्रेन होती है जो किसी की अपने आ, मतलब अपनी इजाज़त से कुछ मॉलिक्यूल्स को पास होने देती है। अब वो मॉलिक्यूल्स सॉल्ट की भी हो सकते हैं और वाटर की भी हो सकते हैं, ये उसकी मर्ज़ी है कि वो कौन से मॉलिक्यूल्स को पास होने देगी। तो ऑस्मोसिस एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होती है और होता क्या है कि जो सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स होते हैं वो डाइल्यूट साइड से, यानी कि एक ऐसी साइड जहाँ पर डाइल्यूशन ज़्यादा है, यानी पानी या फिर सॉल्वेंट ज़्यादा है, जहाँ पर सॉल्यूट ज़्यादा होते हैं ना, वो उस तरफ मूव करते हैं, ठीक है। यानी कि जहाँ पर सॉल्यूट की कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी, वाटर मॉलिक्यूल्स या जो सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स हैं वो उस तरफ मूव करेंगे। अब अगर आप इसकी एग्जांपल लें तो यहाँ पर ये फ्रेश वाटर प्रेजेंट है और यहाँ पर ये सॉल्टेड वाटर प्रेजेंट है। इसका मतलब है कि सॉल्टेड वाटर के अंदर जो है वो कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट ज़्यादा है, यानी कि ये कंसनट्रेटेड ज़्यादा है, तो वाटर मॉलिक्यूल्स जो हैं वो इस तरफ रश करना शुरू कर देंगे, यानी इधर से सेमी परमेबल मेम्ब्रेन से पास होंगे और इस तरफ आना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। अब अगर ऑस्मोसिस होगी तो इस तरह होगा, लेकिन हम यहाँ बात कर रहे हैं Reverse osmosis की। जब हम ऑस्मोसिस को रिवर्स कर देते हैं तो क्या होता है, हमें प्रेशर अप्लाई करना पड़ता है। हम क्या करते हैं, अब हमने पढ़ा ना कि फ्रेश वाटर मॉलिक्यूल्स को इधर जाना चाहिए अगर सिंपल ऑस्मोसिस हो। हम क्या करते हैं, हम प्रेशर अप्लाई करते हैं ऊपर से। प्रेशर अप्लाई करने से क्या होता है कि जो सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स यहाँ प्रेजेंट होते हैं वो पास होकर इस तरफ चले जाते हैं, ठीक है। क्या होता है, कंसनट्रेटेड में से निकल के वो डाइल्यूशन की साइड पर आ रहे होते हैं और यहाँ पर हमें फ्रेश वाटर ऑब्टेन हो रहा होता है। हम फ्रेश वाटर जैसे जैसे ऑब्टेन होता है इसको साइड पर हटाते रहते हैं ताकि इसमें इम्प्योरिटी मिक्स ना हो जाए या इसमें सॉल्ट्स मिक्स ना हो जाए। तो हम डेफिनेशन देख लेते हैं। और हाँ, इसमें जो प्रेशर हम यूज़ कर रहे हैं इसको हम कहते हैं osmotic pressure. If a hydrostatic pressure in excess of osmotic pressure is applied on the concentrated side, यानी कि हम क्या करें, ऑस्मोटिक प्रेशर के साथ साथ हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर को भी अप्लाई कर रहे हैं। दोनों प्रेशर जब लग रहे हैं कंसनट्रेटेड सोल्यूशन साइड पे, यानी कि इस साइड पे, तो क्या होगा, यहाँ से जो डायरेक्शन है सॉल्वेंट फ्लो की वो रिवर्स हो जाएगी। यानी कि वो पहले क्या था, लो से हायर आ रहे थे, यानी लो कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट से हायर कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट की तरफ आ रहे थे, अब वो उल-, उलट जाएंगे, यानी अब वो हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ मूव करना शुरू कर देंगे और प्रोसेस जो होगा वो रिवर्स हो जाएगा। इसलिए हम इस प्रोसेस को कहते हैं कि ये Reverse osmosis है, ठीक है। अब क्या होता है, फ्रेश वाटर जैसे जैसे हमें, अ, ऑब्टेन होता रहता है हम उसको रिमूव करते रहते हैं और इस तरह से हम लोग सी वाटर को भी ड्रिंक एबल बना सकते हैं इस प्रोसेस के थ्रू, Reverse osmosis के थ्रू, ठीक है। तो वाटर जो है हम सेपरेट कर लेते हैं सोल्यूशन से। और नेक्स्ट अगर हम बात करें कि मेम्ब्रेन हम इसमें कौन सी, यानी सेमी परमेबल मेम्ब्रेन किस चीज़ की बनी हुई होगी, तो सेमी परमेबल मेम्ब्रेन में हम यूज़ कर सकते हैं सेलुलोज एसीटेट को, ठीक है, या फिर हम यूज़ कर सकते हैं पॉलीमेथा एक्रिलेट को, या फिर पॉलीअमाइड को, या पॉलीसल्फोन को, यानी इसमें हम पॉली पॉली वाले मॉलिक्यूल्स को यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट बात हम करेंगे कि प्रेशर, भाई जो हम यहाँ पर प्रेशर अप्लाई कर रहे हैं वो कितना होना चाहिए, तो pressure, uh, range from fort-, uh, fifteen to forty kilogram centimetre square is usually applied, ठीक है। तो प्रेशर ये अप्लाई हम कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि भाई इसका एडवांटेज क्या है, जो हम Reverse osmosis पढ़ रहे हैं इसका फ़ायदा क्या होता है। तो इसका फ़ायदा ये होता है कि जो मेम्ब्रेन हम यूज़ कर रहे होते हैं ना, इसका लाइफ टाइम बहुत ज़्यादा होता है। आप इसको काफ़ी बार यूज़ कर सकते हैं और काफ़ी ज़्यादा टाइम के लिए यूज़ कर सकते हैं एक ही मेम्ब्रेन को। और ये मेम्ब्रेन जो है वो ऑल टाइप्स ऑफ इम्प्योरिटीज़ को रिमूव कर देती है। यानी ये नहीं है कि सिर्फ कैल्शियम आयन निकाल दिया या फिर सिर्फ ये वाली सॉल्ट निकाल दी, ये वाली सॉल्ट नहीं निकालनी, मतलब कोई स्पेसिफिकेशन नहीं है। It remove all types of salt. और क्या करते हैं कि हम मेम्ब्रेन जो है वो रिप्लेस कर सकते हैं बहुत कम टाइम में, यानी फ़ौरन फ़ौरन से भी रिप्लेस कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसमें।
और नेक्स्ट हमारे पास क्या है कि water obtained by this process is used for high pressure boilers. Jin boilers की हम अब तक बात करते आ रहे हैं उनको हम वाटर ट्रीटमेंट के लिए हम इतने प्रोसेसेस देखते आ रहे हैं, अब हमें आकर पता लगा कि भाई ये वाला प्रोसेस जो है ना Reverse osmosis का, ये बेस्ट प्रोसेस है। इसके थ्रू हम लोग जो है वो इतना प्योर वाटर ऑब्टेन कर सकते हैं कि हम उसको हाई प्रेशर बॉयलर्स में यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट लास्ट पॉइंट हमारे पास क्या है कि process is use for converting sea water into drinking water. ये भी एक बहुत मेन पॉइंट है कि हम सी वाटर जिसके अंदर थर्टी फाइव से भी more than thirty five T D S level होता है, टी डी एस कॉन्टेंट इतना ज़्यादा होता है, उसको भी हम ड्रिंकेबल बना सकते हैं बाय Reverse osmosis. तो ये एक मेन पॉइंट है जो कि एम सी क्यू में पूछा जा सकता है। तो होप सो आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। यहाँ पर हमारा ये वाटर ट्रीटमेंट का टॉपिक ख़त्म होता है। Thank you.